प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Suchita Verma, assistant professor political science, SPC government college Bhim. आज हम BA पार्ट फर्स्ट के पेपर सेकंड के टॉपिक मानवेंद्र नाथ रॉय का मौलिक मानववाद या नव मानववाद के बारे में अध्ययन करेंगे। मौलिक मानववाद राय के संपूर्ण चिंतन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। राय के मौलिक मानववाद को नवीन मानववाद या वैज्ञानिक मानववाद के नाम से भी जाना जाता है। साम्यवादी अंतर्राष्ट्रीय से निष्कासित होने के बाद राय धीरे धीरे मार्क्सवाद से हटते हटते गए। अब वे भारतीय राजनीति में सक्रिय हुए और उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में प्रवेश किया। लेकिन जब उन्होंने देखा कि कांग्रेस को अपने विचारों के अनुकूल ढाल पाना संभव नहीं है, तब कांग्रेस का परित्याग करके दिसंबर 1940 में अपनी पृथक रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किया। सन 1945-46 के चुनाव में जब उनकी पार्टी को कोई सफलता नहीं मिली, तब राय को यह विश्वास हो चला कि जब तक भारत में सांस्कृतिक और बौद्धिक क्रांति नहीं आएगी, तब तक लोग मौलिक लोकतंत्र के सिद्धांतों को नहीं समझ सकेंगे। अतः उन्होंने रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी को भंग करके अपनी समस्त शक्ति भारत के बौद्धिक पुनर्जागरण में लगा दी, जिसका उद्देश्य मौलिक मानववाद के विकास के लिए मार्ग प्रशस्त करना था। अपने जीवन के अंतिम सात वर्षों में वे भारत और विदेशों में मौलिक मानववाद के जनक के रूप में विख्यात हुए। राय ने मौलिक मानववाद का प्रतिपादन प्रमुख रूप से अपने ग्रंथ न्यू ह्यूमैनिज्म और अपने साप्ताहिक पत्र इंडिपेंडेंट इंडिया, जिसका उन्नीस सौ उनपचास में नाम बदलकर रेडिकल ह्यूमैनिस्ट कर दिया, इसमें किया था। मानववाद का प्रतिपादन राय के पूर्व भी कुछ पूर्वी और पश्चिमी विचारकों प्रोटागोरस, इरास्मस मोर, बुकनन और हर्डर आदि द्वारा किया जा चुका है। भारत में आधुनिक काल में राजा राममोहन रॉय, रविन्द्रनाथ टैगोर, गोपाल कृष्ण गोखले, अरविंद घोष, महात्मा गांधी आदि विचारकों के चिंतन में मानववाद के तत्व देखे जा सकते हैं, लेकिन राय अपने मानववाद के नवीन अथवा मौलिक नाम देकर यह बताना चाहते हैं कि उनका मानववाद पूर्ववर्ती अथवा समकालीन सभी विचारकों द्वारा प्रतिपादित मानववाद से भिन्न है। कुछ सीमा तक ये वस्तु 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 स्थिति है भी। पाश्चात्य विचारकों और आधुनिक युग के भारतीय महामनाओं द्वारा जिस मानववाद का प्रतिपादन किया गया, उनमें से वे मानव को किसी न किसी अति प्राकृतिक और अति मानवीय सत्ता के अधीन रखने की इच्छा और धारणा से बच नहीं पाए हैं। परिणाम स्वरूप वे अपने मानववाद में मानव को वांछित केंद्रीय स्थान नहीं दे पाए। राय इस प्रकार की किसी अति प्राकृतिक और अति मानवीय सत्ता के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करते। उन्होंने मानववाद का केंद्र बिंदु संपूर्ण रूप से मानव को ही माना। इस दृष्टि से इसे नवीन या मौलिक मानववाद की संज्ञा दी गई। राय के मानववाद की मूल समस्या व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा और व्यक्ति की नैतिकता का उत्थान है और इस मानववाद के मूल तत्व हैं स्वतंत्रता, बुद्धि और नैतिकता। राय लिखते हैं, मनुष्य स्वभाव से विवेकपूर्ण और नैतिक है, अतः एक उन्मुक्त और न्यायपूर्ण सामाजिक व्यवस्था के निर्माण के लिए स्वतंत्र है।
पर चूंकि समकालीन विश्व का नैतिक और चिंतन का स्तर गिर चुका है तथा सार्वजनिक जीवन में नैतिक मूल्यों का ह्रास हो चुका है, अतः एक स्वस्थ, उन्मुक्त और न्यायपूर्ण सामाजिक व्यवस्था के निर्माण के लिए हमें कठोर प्रयत्न करने होंगे। राय का सुझाव था कि वर्तमान सामाजिक दर्शन और सिद्धांतों का इस ढंग से पूरी तरह नवीनीकरण होना चाहिए कि सामाजिक जीवन में नैतिक मूल्यों की सर्वोच्च सत्ता प्रतिष्ठित हो जाए और मनुष्य अपने गौरव को पा सके। राय के इस मौलिक मानववाद के प्रमुख तत्वों का उल्लेख इस प्रकार है। पहला, मानव संपूर्ण जीवन का मूल और प्रत्येक वस्तु का आधार। मौलिक मानववाद के अनुसार मनुष्य ही मानव जाति का मूल है तथा प्रोटेगोरस के इस विचार को स्वीकार करता है कि मनुष्य ही प्रत्येक वस्तु का मापदंड है। पहले कथन का आशय है कि मानव जीवन अपने में पूर्ण है, अतः मानव को किसी बाहरी और अति प्राकृतिक सत्ता का आश्रय लेने की न तो कोई आवश्यकता है, न ही इसका कोई औचित्य है। दूसरे कथन के आधार पर, जो कि विख्यात यूनानी दार्शनिक प्रोटेगोरस का है, राय ने यह विश्वास व्यक्त किया है कि प्रत्येक वस्तु के मूल्यांकन का आधार यही हो सकता है कि वह मानव जीवन को किसी न किसी रूप में प्रभावित करती है। राय के अनुसार मनुष्य स्वयं अपने भाग्य का निर्माता है और उसमें इतनी क्षमता है कि वह विश्व को आज की तुलना में श्रेष्ठ और सुंदर बना सके। राय का कहना था कि हम सूर्य, चंद्र, नक्षत्रों और ग्रहों आदि के अध्ययन में रुचि भले ही न लें, लेकिन हमारे द्वारा इस विचार को नहीं अपनाया जाना चाहिए कि नक्षत्र हमारे भाग्य के निर्धारक हैं अथवा हमारे चरित्र या क्षमताओं पर इनका कोई प्रभाव पड़ता है। इस प्रकार राय का संपूर्ण ध्यान इस संसार की वास्तविकताओं पर ही है। वे ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करते और मनुष्य को भाग्यवाद के स्थान पर पुरुषार्थ के हाथों समर्पित करते हैं। हम सामान्यतः व्यक्ति की अपेक्षा और संस्थाओं की पूजा करते हैं। राय के अनुसार यह उचित स्थिति नहीं है। हमें यह मानकर चलना चाहिए कि व्यक्ति प्रधान तत्व है और समाज व्यक्ति की सृष्टि है। व्यक्तियों ने ही अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए समाज को बनाया है। अतः सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और नैतिक संबंधों का निर्धारण इस रूप में किया जाना चाहिए कि उनसे व्यक्ति की स्वतंत्रता को अधिकाधिक संबल मिले। मानवीय बुद्धि और विवेकवाद में विश्वास। रॉय लिखते हैं, व्यक्ति के जीवन और उसके व्यक्तित्व में विवेक सार्वभौम समन्वय की प्रतिध्वनि है। रॉय के अनुसार मानव प्रकृति का मौलिक और विशिष्ट तत्व उसकी बुद्धि है। हमें प्रवृत्तियों, भावनाओं, आत्मा आदि आदि को मानव प्रवृत्ति का आधारभूत तत्व नहीं मानना चाहिए। इस प्रकार राय ने मनुष्य की बौद्धिक और क्रियात्मक शक्ति की उत्कृष्टता में विश्वास किया है। राय का कथन है कि अध्यात्मवाद तो अंधविश्वास का प्रतीक है और विकास तभी संभव है जब हम अंधविश्वास का परित्याग कर मानवीय बुद्धि को जागृत और परिष्कृत करें तथा विज्ञान और बुद्धि की सहायता से रचनात्मक कार्य करने के लिए कदम बढ़ाएँ। हमें एक स्पष्ट और बुद्धिवादी दृष्टिकोण विकसित करना चाहिए ताकि अपनी समस्याओं का समुचित निराकरण कर सकें और एक स्वतंत्र तथा उन्मुक्त वातावरण में मानवीय सभ्यता का विकास कर सकें। मानववाद का प्रेरक तत्व स्वतंत्रता। राय के मानववाद का प्रेरक तत्व स्वतंत्रता है और राय ने स्वतंत्रता के तीन आधार स्तंभ बताए हैं। पहला मानववाद, दूसरा व्यक्तिवाद और तीसरा विवेकवाद।
राय ने मनुष्य के आत्मविश्वास और आत्मसुरक्षा के लिए स्वतंत्रता को आवश्यक माना है और मौलिक मानववाद मनुष्य के स्वतंत्र अस्तित्व एवं प्रभुत्व के लिए न केवल जागरूक वरन प्रयत्नशील भी है। उन्होंने मानववाद, उनका मानववाद मानव मात्र को स्वतंत्रता का संदेश देता है। मनुष्य एक विवेकशील प्राणी है, अतः वह स्वतंत्रता की कामना करता है। स्वतंत्रता के मार्ग में अनेक बाधाएँ और कठिनाइयाँ आती हैं, जिनके लिए आंशिक रूप से प्रकृति, आंशिक रूप से धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक संस्थाएँ और आंशिक रूप से स्वयं मनुष्य उत्तरदायी है। न केवल प्राकृतिक बाधाओं ने वरन धर्म और जादू ने भी मानव स्वतंत्रता को सीमित किया है। धर्म ने अपनी बुद्धिवादी चरित्र खोकर अपनी कठोरता और कट्टरता से मानव स्वतंत्रता और मानव सभ्यता को बड़ा आघात पहुँचाया है। इसी प्रकार परिवार, राज्य और कानून आदि विभिन्न सामाजिक और राजनीतिक संस्थाओं में भी रूढ़िवादी और परंपरागत रवैये से हमारे दृष्टिकोण को संकीर्ण और स्वार्थपूर्ण बनाकर स्वतंत्रता के मार्ग में बाधाएँ खड़ी की हैं। स्वतंत्रता का अर्थ है व्यक्ति की अंतर्निहित शक्तियों और क्षमताओं की अभिव्यक्ति पर लगे प्रतिबंधों का सहज विलीनीकरण। अतः स्वतंत्रता के लिए आवश्यक है कि बौद्धिक दृष्टिकोण अपनाकर धर्म और जादू का परित्याग किया जाए और सामाजिक और राजनीतिक जीवन की संस्थाओं, परिवार, राज्य और कानून आदि को हमारी स्वतंत्रता और विकास के अनुकूल बनाया जाए। स्वतंत्रता मौलिक मानववाद का मूल आधार है और राय ने स्पष्ट रूप से कहा है कि राज्य को ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए जिससे व्यक्ति की स्वतंत्रता सीमित हो। स्वतंत्रता का तात्पर्य यह नहीं है कि व्यक्ति सब कुछ करने के लिए स्वतंत्र है, उस पर विवेक का नियंत्रण है जो उसे बुराई से रोकता है। विवेक ही व्यक्ति को सामाजिकता सिखाता है। व्यक्ति और समाज में कोई विरोधाभास नहीं हो सकता यदि व्यक्ति विवेक द्वारा मार्गदर्शन प्राप्त करता रहे। धर्मनिरपेक्ष नैतिकता से अनुप्रेरित। राय के मौलिक मानववाद का एक प्रमुख आधार नैतिकता है। राय ने विचार व्यक्त किया कि नैतिकता और बुद्धिवादिता मनुष्य के दो प्रमुख लक्षण हैं, जिनके अभाव में मनुष्य को मनुष्य नहीं कहा जा सकता। हम नैतिकता को भुलाकर शक्ति प्रधान राजनीति में फंस गए हैं, इसीलिए हमारे सार्वजनिक जीवन का पतन होता जा रहा है और हम नाना प्रकार के संकटों में घिर गए हैं। आवश्यकता इस बात की है कि समस्त जीवन में नैतिकता को पुनर्स्थापित किया जाए, लेकिन राय की यह नैतिकता धर्म अथवा अध्यात्मवाद पर आधारित नहीं है, वरन इसका स्वरूप धर्मनिरपेक्षवादी है। राय का कहना है कि नैतिकता कोई अति मानवीय तथा बाहरी वस्तु न होकर एक आंतरिक शक्ति है, जिसका पालन मनुष्य को ईश्वरीय अथवा प्राकृतिक भय से नहीं बल्कि समाज कल्याण की भावना से करना चाहिए। यह नैतिकता ईश्वर की रचना नहीं वरन तर्क और बुद्धि से जुड़ी हुई। इस प्रकार उन्होंने नैतिकता की धर्म पर निर्भरता का खंडन किया है और इसी कारण इसे धर्मनिरपेक्ष नैतिकता की संज्ञा दी है। राष्ट्रवाद से मुक्त विश्व बंधुत्व का समर्थक। राय राष्ट्रवाद को वर्तमान संकीर्णताओं का मूल कारण समझते थे, जिसने प्रतिक्रियावादी शक्तियों को प्रोत्साहित किया है। राय का मौलिक मानववाद मनुष्य को राष्ट्रवाद की संकीर्ण सीमाओं से मुक्त करके विश्व बंधुत्व की दीक्षा देता है। वह स्वतंत्र मनुष्यों को ऐसे प्रेम और विश्वास के राष्ट्रमंडल का सदस्य बनाना चाहता है, जिसे भौगोलिक सीमाओं में दूषित नहीं किया जा, किया है। राय के मौलिक मानववाद के स्वरूप का विश्लेषण करते हुए डॉक्टर वर्मा लिखते हैं, नवीन मानववाद का दृष्टिकोण विश्व राज्यवादी है। इसके लिए राष्ट्रवाद की अपेक्षा विश्व बंधुत्व की आवश्यकता है। राय ने विश्व संघ का उत्साह के साथ समर्थन किया है। राय ने विश्व राज्यवाद तथा अंतर्राज्यवाद के बीच भेद किया है। अंतर्राष्ट्रवाद में पृथक राष्ट्रीय राज्यों के अस्तित्व का विचार निहित है और अंतर्राष्ट्रवाद इन पृथक राष्ट्रीय राज्यों के बीच भाईचारे तथा शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की स्थिति का नाम है। लेकिन विश्व राज्यवाद की स्थापना इन राष्ट्रीय राज्यों का निराकरण करके ही की जा सकती है। विश्व राज्यवाद तो समस्त विश्व के मानवों के साथ सीधे जुड़ा हुआ है। यह तो विश्व के विभिन्न राज्यों के बीच नहीं, वरन विश्व के समस्त मानवों के बीच बंधुत्व की स्थिति का नाम है। राय का मौलिक मानववाद उदारवाद तथा मार्क्सवाद का सम्मिश्रण है। पुराने उदारवाद को मार्क्स के विचारों से परिष्कृत कर मानवेंद्र नाथ रॉय ने नव मानववाद की स्थापना की है।